Hey there, welcome back to our channel NA CLASS ROOM. आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है ओल्ड। ओल्ड इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि ओल्ड का मतलब हिंदी में क्या होता है। सो, ये जो वर्ड है ओल्ड, ओल्ड को हम हिंदी में कहते हैं पुराना, पुराना, प्राचीन, बूढ़ा, ये सारे वर्ड्स ओल्ड में इंक्लूड होते हैं। ओल्ड का मतलब होता है कि having live for a long time, मतलब कि बहुत ही लंबे समय से जी रहा हो, बहुत ही लंबे समय से आ है, वो रखा हुआ है, एग्जिस्ट कर रहा है। ऑन लॉन्गर एज, मतलब कि बड़ी, बड़ी हयात से, बड़े एज से, बड़े उम्र से, उसे हम कहेंगे ओल्ड। तो ओल्ड तो यहाँ पे दो तरीके से हो सकते हैं, ओल्ड या फिर कोई चीज़, कोई सामान, कोई प्लेस, उसको भी हम ओल्ड कह सकते हैं क्योंकि वो लंबे समय से आ रहा है। सपोज़ कि कोई राजा का महल है जो बहुत ही पुराने टाइम से आ रहा है, पुराने टाइम से वर्ल्ड में एग्जिस्ट कर रहा है, अभी भी वो टूटा फूटा नहीं है, वो कभी वो कहीं पे क्रश नहीं हुआ है, कुछ नहीं हुआ है, और पीढ़ी दर पीढ़ी हर इंसान उसको देख रहे हैं, उसकी फ़ोटो तस्वीरें ले रहे हैं, सब कोई उसको देख रहे हैं, तो मतलब कि वो बहुत पुराने समय से आ रहा है, तो वो, वो जो महल है वो ओल्ड हो चुका है। और एक वर्ल्ड ओल्ड हम उसको भी कह सकते हैं एक इंसानों को, इंसान जो बहुत लंबे समय से आ रहे हैं, बहुत लंबी एज से आ रहे हैं, जैसे बूढ़े दादा और दादी, ये जो बहुत लंबे समय से अभी तक एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो उनको भी हम ओल्ड कहेंगे। ओल्ड यानी कि पुराना। अब पुराना इंसान हो या फिर पुरानी कोई चीज़ हो, उसे हम ओल्ड कहेंगे, यानी पुराना।
सो गाइस, I hope आपको ये वीडियो का टॉपिक समझ में आ गया होगा और ऐसे वीडियोस, ऐसे ही टॉपिक्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। Good bye.